इस वीडियो को स्पॉन्सर करा है यूट्यूब की डॉट कॉम ने। यहाँ से आप काफ़ी सारे सॉफ्टवेयर कीज परचेज कर सकते हो, लाइक आप विंडोज़ 10 के कीज यहाँ से परचेज कर सकते हो, चाहे वो होम हो या फिर प्रो हो। इसके ऊपर आपको मिलेगा 25% का डिस्काउंट, उसके लिए आपको यूज़ करना है कूपन कोड MOD25। अगला जो यहाँ पर प्रोडक्ट है वो है इनका माइक्रोसॉफ्ट का Office 2019। इसके ऊपर भी अगेन आपको मिलेगा 40% का डिस्काउंट, उसके लिए आपको यहाँ पर कूपन कोड यूज़ करना है MOD40 यानी कि MOD40। अगला जो इनका प्रोडक्ट है वो है माइक्रोसॉफ्ट का एम एस Office 2016। इसके ऊपर आपको मिलेगा 12% का डिस्काउंट, उसके लिए आपको यूज करना है यहाँ पर कूपन कोड MOD12। तो काफी अच्छी वेबसाइट है, आपको जितने भी सॉफ्टवेयर है वो काफी अच्छे प्राइसेस के ऊपर प्रोवाइड कर रही है। So do check them out, link will be in the description box below. Hello, इस मेरा नाम है सार्थक और आप लोग देख रहे हैं modxtech. स्वागत है दोस्तों आप सभी का indian pc setups के एपिसोड नंबर 22 के अंदर। और दोस्तों आज की इस वीडियो के अंदर हम लोग देखने वाले हैं कुछ आलू बैंगन यानी कि पोटैटो कैटेगरी के पीसी सेटअप्स। तो वीडियो बहुत ज्यादा कमाल की होने वाली है, तो यार वीडियो एंड तक देखते रहना। अच्छा वैसे आप लोग सोच रहे हो कि यार ये मेरे पूरे बैकग्राउंड को क्या हो गया, मैं तो भाई डुअल मॉनिटर यूज करता था, अब ये सिंगल मॉनिटर कहां से आ गया। तो देखो यार ऐसा है कि जो मेरा सेटअप है मैं उसको अपग्रेड कर रहा हूं, तो इस वजह से क्या हो रहा है कि मतलब सेटअप छोड़ो, मैं पूरा रूम अपग्रेड कर रहा हूँ, जो पूरे स्पेस है जहां पर मैं काम करता हूँ, अपने वीडियोस को शूट करता हूँ, वो सब कुछ एंटायरली एकदम स्क्रैच से अपग्रेड हो रहा है। तो इस वजह से मेरे को थोड़ी बहुत दिक्कत आ रही है, तो मैंने सिंगल मॉनिटर के अंदर जो है अभी फिलहाल ये जुगाड़ू वाला सेटअप बना रखा है। बाकी कुछ टाइम बाद जो है वीडियोस नॉर्मल तरीके से आनी स्टार्ट हो जाएगी। और बाकी क्या क्या अपग्रेड कर रहा हूं इसके ऊपर तो खैर एक बाद में वीडियो आई जाएगी, तो उसकी टेंशन मत लेना। यानी कि रूम टूर या मतलब जो सब कुछ है ना, समझ रहे हो, उस तरह की वीडियोस जो है वो भी आपको बाद में देखने को मिल जाएगी, तो उसके लिए भी वेट करना। बाकी अब हम लोग वीडियो को जल्दी से स्टार्ट करते हैं और बढ़ते हैं हमारे आलू बैंगन सेटअप्स की तरफ। अब सबसे पहला सेटअप हमको भेजा है भव्य पटेल ने, जो कि 16 साल के गुजरात में रहते हैं। और सेटअप देखो भाई इनका कितना ज़्यादा क्लीन एंड कितना ज़्यादा मिनिमल सा है। मतलब यहाँ पर आपको बिल्कुल भी वायर्स वगैरह कुछ भी एक्स्ट्रा सामान रखा हुआ देखने को नहीं मिलता, एकदम सिंपल नीट एंड क्लीन और एकदम मिनिमल सा सेटअप इन्होंने यहाँ पर बना रखा है। और वैसे एकदम देख करके लगता भी नहीं कि भाई ये पोटैटो कैटेगरी का है। देख सकते हो भाई मॉनिटर जो इन्होंने ऊपर वॉल माउंट कर रखा है, जो कि मतलब पोटैटो कैटेगरी के हिसाब से काफी बड़ी बात है। अच्छा अब हम लोग एक काम करते हैं, सीधा इनकी पीसी स्पेक्स के बारे में बात कर लेते हैं। तो प्रोसेसर यहाँ पर यूज कर रहे हैं इंटेल की तरफ से core i three second generation वाला प्रोसेसर। रैम इनके पास भाई टोटल आठ जीबी की और डेडिकेटेड कोई ग्राफिक्स कार्ड ये यूज नहीं करते हैं। और बाकी जो इनके पास कैबिनेट है वो एक बेसिक सी आई बॉल की कैबिनेट है। बात करें अगर हम लोग इनके पेरिफेरल्स के बारे में तो मॉनिटर यहाँ पर यूज कर रहे हैं एसर की तरफ से 24 इंच का 75 हर्ट्ज का आईपीएस gaming मॉनिटर। कीबोर्ड और माउस जो है वो डेल के वायरलेस कॉम्बो वाले कीबोर्ड और माउस है। हेडसेट इनके पास भाई बोट के वायरलेस कोई से, और स्पीकर इनके पास कोई डेडिकेटेड है नहीं। बाकी इनके पास एक लॉजिटेक का 720p वाला वेबकैम है। मेंटेनेंस के बारे में बात करें तो देख सकते हो भाई डेस्क के ऊपर तो बिल्कुल भी जो है कोई भी वायर देखने को नहीं मिलती, क्योंकि जो इनका कीबोर्ड माउस है वो वायरलेस वाले हैं। और बाकी जितनी भी केबल्स इनके मॉनिटर के अंदर से जा रही होगी, जो भी इनके पीसी के पीछे होगी, वो सारी की सारी इन्होंने जो है पीछे की तरफ हाइड करती है। तो उस मामले में जो इन्होंने काम कर रखा है वो बहुत ही ज़्यादा नेक्स्ट लेवल है सच में।
और देख सकते हो वायर जितनी भी हैं वो इन्होंने अपने मॉनिटर के पीछे सारी की सारी हाइड करती है, तो उस वजह से सामने की तरफ से जो है इनको मतलब काफ़ी एक नीट एंड क्लीन सा लुक देखने को मिल जाता है और मतलब जो इनका सेटअप है वो देखने में बहुत ही ज़्यादा औसम लगता है। फिर बाकी इन्होंने कैबिनेट के अंदर जो केबल मैनेजमेंट है वो इतनी अच्छी खासी नहीं कर रखी है, थोड़ा सा जो इनको यहाँ पर काम करने की ज़रूरत है। अच्छा, अब हम लोग बात कर लेते हैं कि ये जो अपने पीसी को किस चीज़ के लिए यूज़ करते हैं। तो उन्होंने बताया कि अपने पीसी को यूज़ करते हैं ऑनलाइन क्लास के लिए, साथ ही साथ यूट्यूब के लिए, साथ ही साथ नेटफ्लिक्स देखने के लिए। तो इन सब चीज़ों के लिए जो है अपने मेनली पीसी को यूज़ करते हैं। तो उस वजह से हो सकता है कि इन्होंने जो इतना महंगा मॉनिटर यहाँ पर लगा रखा है। वैसे आप देख सकते हो, मतलब ये चीज़ आपने भी नोटिस करी होगी कि पीसी जो है वो पोटैटो वाला है, कोई डेडिकेटेड ग्राफिक्स कार्ड नहीं है, बट फिर भी इन्होंने जो है gaming मॉनिटर जो है यहाँ पर लगा रखा है 24 इंच का 75 हर्ट्ज का, बट पीसी उनका उस लायक नहीं है। तो मे भी हो सकता है इन्होंने जो है फ्यूचर प्लानिंग के हिसाब से पहले ही मॉनिटर खरीद के रख लिया हो कि भाई कभी बाद में हम अपना पीसी बनवाएंगे तो उसके साथ में इसको यूज़ कर लेंगे, तो मे भी हो सकता है इसलिए। बाकी जैसे कि यूट्यूब नेटफ्लिक्स थोड़ा कंटेंट ही कंज्यूम करते हैं तो उस चीज़ के हिसाब से जो इनका मॉनिटर वो इनको काफ़ी बढ़िया जो एक्सपीरियंस प्रोवाइड करा देता होगा। सजेशंस देने के बारे में बात करो तो एज सच तो मेरे पास कोई खास सजेशन नहीं है। बाकी अगर आपको छोटी मोटी थोड़ी बहुत gaming करनी हो तो आप इसके अंदर एक डेडिकेटेड ग्राफिक्स कार्ड लगा सकते हो, कोई यूज्ड वाला खरीद करके, तो आपकी जो थोड़ी बहुत थोड़ी बहुत जो छोटी मोटी gaming आप जो इसके ऊपर आराम से कर पाओगे। बाकी यार आपका सेटअप मेरे को काफ़ी ज़्यादा पसंद आया, लुक्स वाइज तो बहुत ही ज़्यादा कमाल का है। बस एक नया पीसी ले लेना इन फ्यूचर, उसके साथ तो आप ये मॉनिटर यूज़ ही कर पाओगे। बाकी आपका सेटअप जो है वो मेरे को काफ़ी ज़्यादा पसंद आया। Thank you so much Bhavya अपना सेटअप भेजने के लिए। अब अगली एंट्री हमको भेजी आदित्य ने, जो कि 13 साल के हैं सिर्फ और सिर्फ, और छत्तीसगढ़ में रहते हैं, और ये जो क्लास नाइन्थ के स्टूडेंट है। वैसे सेटअप आप इनका देख सकते हो कि एक रेडीमेड टेबल के ऊपर इन्होंने अपना पूरा का पूरा सेटअप यहाँ पर बना रखा है। और बाकी देख सकते हो कि यहाँ पर इन्होंने जो केबल मैनेजमेंट से रिलेटेड काम है वो काफ़ी अच्छा खासा कर रखा है। मतलब लिटरली जो इनके डेस्क है उसके ऊपर बिल्कुल भी हमें कुछ भी वायर्स वगैरह देखने को नहीं मिलती। और इसके नीचे एक स्लाइडिंग वाला ड्रॉर है जिसके ऊपर इन्होंने अपना कीबोर्ड माउस रखा हुआ है, तो उस वजह से मैं कह रहा हूँ कि ऊपर बिल्कुल भी हमें वायर्स देखने को नहीं मिलती। और खैर उसके बारे में तो हम थोड़ा सा आगे चल के बात करेंगे। अभी फिलहाल हम लोग जो इनके पीसी स्पेक्स के बारे में बात कर लेते हैं। तो प्रोसेसर यहाँ पर यूज कर रहे हैं इंटेल की तरफ से कोर आई सेवन थर्टी सेवन सेवेंटी के, जो कि आई सेवन की थर्ड जनरेशन वाला प्रोसेसर है। रैम ये यहाँ पर यूज कर रहे हैं टोटल आठ जीबी, ग्राफिक्स कार्ड है इनके पास जी टी सेवन टेन और कैबिनेट है इनके पास क्रिप्टन की। पेरिफेरल्स के बारे में बात करें तो मॉनिटर यहाँ पर यूज कर रहे हैं सैमसंग की तरफ से curved ten eighty P seventy five hertz का ट्वेंटी सेवन इंच का gaming मॉनिटर। कीबोर्ड यहाँ पर यूज कर रहा है लॉजिटेक का के टू हंड्रेड, माउस है इनके पास कोई सा जेब्रॉनिक्स का। और बाकी इनके पास एक हेडसेट भी है जो कि है जे बी एल के, स्पीकर है इनके पास बाई 5.1 चैनल के एफ एन डी के होम थिएटर। और इन्होंने बताया कि अपने पीसी को जो मेजरली यूज़ करते हैं वो करते हैं गेम डेवलपमेंट के लिए, साथ ही साथ जो है ये इसके ऊपर गेम्स खेलते हैं जैसे कि G T A five, Valorant, Rocket League etcetera etcetera. इन्होंने काफ़ी सारे गेम्स बना रख, बता रखे हैं। बाकी थोड़ी बहुत जो ऑनलाइन क्लासेस होती है उसको अटेंड करने के लिए यूज़ कर लेते हैं। बाकी थोड़ी बहुत कुछ प्रोग्रामिंग हो गई या फिर छोटी मोटी कुछ चीज़ जो इनको एडिटिंग करनी होती है वो छोटी मोटी एडिटिंग जो है इसके ऊपर ही कर लेते हैं। मेंटेनेंस के बारे में बात करो तो देख सकते हो भाई डेस्क के ऊपर बिल्कुल भी वायर्स देखने को नहीं मिलती, जैसे कि मैंने आपको ऑलरेडी बता ही दिया है। और डेस्क के पीछे भी जितनी वायर्स है ये थोड़ी बहुत लटक रही है, तो ये इसको जो है थोड़ा सा यहाँ पर मैनेज डेफिनेटली यार कर सकते हैं।
कैबिनेट के अंदर बात करो तो यहाँ पर भी इन्होंने जो है केबल केबल मैनेजमेंट से रिलेटेड जो काम है वो काफ़ी अच्छा खासा कर रखा है। वैसे मैंने यहाँ पर एक चीज़ नोटिस करी कि यहाँ पर जो पावर सप्लाई की प्लेसमेंट है वो बहुत ही ऑकवर्ड लगी मेरे को। लिटरली मतलब ये दस साल पुराना इनका पीसी है तो हो सकता है पहले के ज़माने में ऐसी कैबिनेट आती होगी। यार मतलब वो प्रोसेसर को पूरा ढक रही है, ढंग से भाई हीट डिसिपेट हो नहीं पा रही होगी, पता नहीं कैसा डिज़ाइन है अजीब सा। और मतलब हीट निकलेगी कैसे कैबिनेट के अंदर से तो वो भी एक बहुत बड़ा क्वेश्चन है। खैर पहले बड़ा ऐसा आता होगा, बड़ा ही वैसे गलत डिज़ाइन मेरे को ये लग रहा है। सजेशंस के बारे में बात करें तो मेरे पास सिर्फ और सिर्फ भाई आपके पीसी को अपग्रेड करने से रिलेटेड सजेशन है, क्योंकि आपने इतना अच्छा खासा gaming मॉनिटर ले रखा है जो कि ten eighty P seventy five hertz का है और सत्ताईस इंच का है, तो आप डेफिनेटली इसके ऊपर gaming बहुत कमाल की कर सकते हो इस मॉनिटर के ऊपर। तो उसके मतलब इस लेवल की gaming करने के लिए आप फिर आपके पास एक ग्राफिक्स कार्ड भी अच्छा होना चाहिए। आप G T seven ten use कर रहे हो तो आप जो उसको अपग्रेड कर सकते हो। आप आई सेवन की थर्ड जनरेशन वाला प्रोसेसर यूज़ कर रहे हो तो आप इसके साथ में इवन एक आर एक्स फाइव सेवेंटी या टेन सिक्सटी भी लगा सकते हो, जैसे कि आपने यहाँ पर बताया कि आप लगा लेने की सोच रहे हो, तो वो अगर आप ले लोगे ना तो आपका हो सकता है कि हल्का फुल्का कभी कभी बॉटल नेक हो, बाकी आपको जो परफॉर्मेंस मिलेगी फिर बहुत ही ज़्यादा कमाल की होगी। तो ये सब अगर आपको यूज्ड में मिल जाते हैं कहीं से ten sixty, R X five seventy used कहीं से या टेन फिफ्टी टी आई, तो आप डेफिनेटली इनको लेकर के अपने पीसी के अंदर अपग्रेड जो है कर सकते हो। बाकी आपके सेटअप के अंदर कोई भी कमी नहीं है। ये जो थोड़े बहुत मैंने आपको सजेशन बताया है तो आप जो है इसको डेफिनेटली यार इंप्लीमेंट कर सकते हो। So thank you so much Aditya अपना सेटअप भेजने के लिए। अब अगले सेटअप की एंट्री हमको भेजी है शाहिद ने, जो कि बीस साल के महाराष्ट्र में रहते हैं, ये स्टूडेंट है। सेटअप आप इनका देख सकते हो भाई कितना ज्यादा नीट एंड क्लीन एंड कितना ज्यादा प्यारा लग रहा है सच में देखने में। एक सिंपल सी डेस्क है, उसके ऊपर इन्होंने अपना पूरा का पूरा सेटअप यहाँ पर बना रखा है। मतलब देख के लग नहीं रहा कहीं से भी कि पोटैटो कैटेगरी का है, बस इनकी जो स्पेक्स है वो पोटैटो है। उसके बारे में खैर आगे चल के बात करेंगे। बाकी आप सेटअप के जो लुक्स है उनको देखो, वाइब्स कितनी ज्यादा कमाल की अच्छी और कितनी अच्छी निकल के आती है। वैसे अब हम लोग बात कर लेते हैं इनके पीसी स्पेक्स के बारे में, तो प्रोसेसर यहाँ पर यूज कर रहे हैं इंटेल की तरफ से कोर आई फाइव ट्वेंटी फोर हंड्रेड, जो कि आई फाइव की सेकंड जनरेशन वाला प्रोसेसर है। रैम ये यहाँ पर यूज कर रहे हैं टोटल आठ जी बी और ग्राफिक्स कार्ड है इनके पास जोटैक का जी टी सिक्स टेन। बाकी जो यहाँ पर कैबिनेट यूज कर रहे हैं वो आती है आई बॉल की तरफ से। पेरिफेरल्स के बारे में बात करें तो मॉनिटर यहाँ पर यूज कर रहे हैं एलजी का 22 इंच का 75 हर्ट्ज का gaming मॉनिटर। कीबोर्ड और माउस यहाँ पर यूज कर रहे हैं जेब्रोनिक्स का ट्रांसफॉर्मर कॉम्बो। हेडसेट इनके पास है नहीं, स्पीकर इनके पास आरटीएस आर्टिस्ट के। मेंटेनेंस के बारे में बात करें तो केबल मैनेजमेंट का जो काम इन्होंने डेस्क के ऊपर काफी अच्छा खासा कर रखा है। और वही अगर मैं कैबिनेट के अंदर बात करूं तो यहाँ पर जो इन्होंने ठीक ठाक तो कर रखा है, बाकी थोड़ा सा और इंप्रूव डेफिनेटली यहाँ पर करा जा सकता है। इन्होंने बताया कि अपने पीसी को यूज करते हैं वीडियो एडिटिंग के लिए, gaming के लिए, और जो मोस्टली इसके ऊपर काम करते हैं वो है मूवीज को देखना। तो मूवीज तो ये आराम से देख लेते होंगे, इनको कोई भी दिक्कत नहीं आती होगी, क्योंकि जो यहाँ पर मॉनिटर यूज कर रहे हैं वो काफी अच्छा खासा मॉनिटर यहाँ पर यूज कर रहे हैं, जो कि एलजी का 22 इंच का अच्छा सा एक आईपीएस पैनल वाला मॉनिटर, ठीक है। तो इनको जो है उससे रिलेटेड यहाँ पर कोई भी इश्यूज नहीं आते होंगे। बाकी जो लाइट ये gaming कभी-कभी कर लेते हैं तो सी एस गो, वैलोरेंट जैसे गेम्स तो ये आराम से खेल लेते होंगे। बाकी अगर आप थोड़ी और अच्छी gaming इसके ऊपर करना चाहते हो तो आप अपने ग्राफिक्स कार्ड को थोड़ा बहुत जो है यहाँ पर अपग्रेड करते हो, लाइक 960 ले सकते हो, 760 ले सकते हो एनवीडिया की तरफ से, G T X nine sixty, seven sixty, या फिर आप टेन फिफ्टी टी आई ले सकते हो, आर एक्स फाइव ले सकते हो, यूज्ड में 1060 ले सकते हो। तो ये सब जो ऑप्शन है आप डेफिनेटली जो इनके साथ में जा सकते हो अगर आपको थोड़ी सी और बेटर gaming करना चाहते हो तो। बाकी और तो कोई सजेशन मेरी तरफ से नहीं है, आपका सेटअप लुक्स वाइज काफी बढ़िया है और जो थोड़े अपग्रेडेशन से रिलेटेड जो भी सजेशंस थे वो तो खैर मैंने आपको दे ही दिए। बाकी आपका सेटअप यार मेरे को बहुत ज़्यादा पसंद आया सच में, लुक्स वाइज तो भाई बहुत ही अच्छा लग रहा है सच में देखने में। So thank you so much Shahid अपना सेटअप भेजने के लिए। अब अगला सेटअप हमको भेजा है साहिल ने, जो कि 16 साल के जयपुर में रहते हैं, स्टूडेंट है। सेटअप आप इनका देख सकते हो एकदम क्लीन एंड कितना ज़्यादा मिनिमल है और देख सकते हो एकदम सिंपल सी टेबल के ऊपर जो इन्होंने पूरा सेटअप यहाँ पर बना रखा है और बहुत ज़्यादा एलिगेंट लुक जो इनको प्रोवाइड कर देता है। बात करें हम लोग इनके पीसी स्पेक्स के बारे में तो प्रोसेसर ही यहाँ पर यूज़ कर रहे हैं इंटेल का core i three four one three zero, जो कि आई थ्री की फोर्थ जनरेशन वाला प्रोसेसर है। आठ जीबी की रैम ये यहाँ पर यूज़ कर रहे हैं और जो यहाँ पर ये ग्राफिक्स कार्ड यूज़ कर रहे हैं वो है एनवीडिया का G T seven ten. Cabinet यहाँ पर यूज़ कर रहे हैं कोई सी हैविट की कैबिनेट, यानी कोई बेसिक सी कैबिनेट है। पेरिफेरल्स के बारे में बात करें तो मॉनिटर यहाँ पर यूज़ कर रहे हैं सैमसंग का 27 इंच का कर्व्ड gaming मॉनिटर। कीबोर्ड है इनके पास डेल का के एम वन वन थ्री, माउस है इनके पास लॉजिटेक का एम टू थ्री फाइव, हेडसेट है इनके पास कॉस्मिक बाइट के एच वन वन और स्पीकर है इनके पास जो कि एफ एन डी के हैं। मेंटेनेंस के रिगार्डिंग जो यहाँ पर काम कर रखा है वो काफ़ी ज़्यादा अच्छा है, क्योंकि यहाँ पर वायरलेस कीबोर्ड माउस का कॉम्बो यूज़ कर रहे हैं तो इसलिए जो इनको वायर्स का यहाँ पर कोई भी टेंशन नहीं होता है और पूरा जो इनको लुक मिलता है वो काफ़ी ज़्यादा क्लीन मिलता है। बाकी कैबिनेट के अंदर की फोटो इन्होंने नहीं भेजी है तो मैं एज्यूम कर लेता हूँ इन्होंने जो है वहाँ पर काफ़ी ठीक ठाक काम कर रखा होगा। वैसे भी क्लोज्ड पैनल वाला कैबिनेट है तो इतना कुछ खास वैसे दिक्कत वहाँ पर नहीं आती होगी। और इन्होंने बताया कि अपने पीसी को यूज़ करते हैं स्कूल वर्क के लिए, एडिटिंग के लिए, साथ ही साथ थोड़ी बहुत gaming करने के लिए। तो उसके रिगार्डिंग जो है मैं आपको सजेशन अगर देना चाहूँ तो वो बस यही रहेगा कि आप थोड़ा सा जो है अपना प्रोसेसर अपग्रेड कर सकते हो और साथ ही साथ अगर आपको gaming करनी है तो आप अपना जो है ग्राफिक्स कार्ड भी थोड़ा सा इंप्रूव यहाँ पर कर सकते हो। वैसे एडिटिंग आपकी टेन एटी पी वाली तो इसके ऊपर हो जाती होगी, थोड़ी बहुत वैसे वहाँ दिक्कत आती होगी बट हो जाती होगी, ठीक है। लेकिन अगर आप gaming और इंप्रूव करना चाहते हो देन डेफिनेटली कंसिडर करना अपने ग्राफिक्स कार्ड को थोड़ा सा इंप्रूव करना। बाकी आपका सेटअप जो है काफी अच्छा खासा लगा। Thank you so much Sahil अपना सेटअप भेजने के लिए।
तो आई होप ये वीडियो आपको काफी ज्यादा अच्छी लगी होगी। अच्छी लगी तो यार वीडियो को अभी के भी लाइक कर दो, सब्सक्राइब जरूर कर लेना, साथ ही साथ भाई इस वीडियो को शेयर जरूर कर देना अपने दोस्तों के साथ। मैं मिलूंगा आप लोगों से एक और नए वीडियो के अंदर, तब तक के लिए यार थैंक्स फॉर वॉचिंग।
Beats by Dallas, make it hurt.